नश्कार दोस्ते एक वाफिस साफ सभी का बहुत वाफ स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चानल गेर अपडेट में और दोस्तो जासा कि आप देखरो एक बार मैं फिस है हूँ आपके लिए हीरो इलेक्टिक स्कूटर के शोरूम में और साथ ही इस स्कूटर में आपके लिए फाइनेंस की सुवीदा भी है अगर आप इसे फाइनेंस करा के लेना चाहते है तो इसमें मीनिमम कितना डाउन पेमेंट होगा EMI क्यारिक इसकी विजानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी सबसे पहले दोस्तों इस स्कूटर का complete body part आपको plastic fiber material का मिलता है और इसका quality को काफी अच्छा रखा गया है साथ ही इससे नजदिक से देखे तो आप देखेंगे इसका fit और finish को काफी अच्छा रखा गया है जो देखने में स्कूटर काफी premium सा नजर आता है hero electric scooter NYX variant में आपको single charge में 165 km का range मिलता है और साथ ही इस स्कूटर में आपको 45-50 km per hour का top speed भी मिल पाता है इस स्कूटर को आपके लिए कुछ इस तरह design क्या गया है कि आप इसे daily use कर सकते है और साथ ही अगर आप कोई business purpose के लिए भी इसे use करना चाते है तो आप इसे कर पाऊगे कैसे इस वीडियो में बने रही है आगे आप इस वीडियो में जान पाऊगे आप जब भी किसी electric scooter को purchase करते हैं तो उसमें चार चीजे सबसे खास होती है battery, charger, motor and controller तो आइए सबसे पहले इन चारों के बारे में जानते हैं और साथ ही इसके warranty के बारे में भी मैं आपको जानकारी देता हूँ सबसे पहले इस scooter के battery के बारे में जान लेते हैं इस scooter में आपको 51.2V 30AH का lithium-ion 2 battery लगा हुआ मिलता है और इस battery में आपको company के तरब से 3 साल का guarantee मिलता है guarantee period में अगर battery में कोई problem आता है तो इसे replace कर दिया जाएगा साथ ही इन दोनों battery को charge करने के लिए आपको इस scooter के साथ 2 charger भी मिलता है और इन दोनों charger से आप इस scooter के दोनों battery को 4 से 5 घंटे के अंदर full charge कर सकेंगे और इस charger में आपको company के तरब से 3 साल का warranty मिलता है और अब हम जानते इस scooter के motor के बारे में इस scooter के motor में आपको 1200 watt का pick power मिलता है जिससे आपको इस scooter में 45 से 50 km पर hour का top speed मिल पाता है और company के तरब से इस motor में आपको 3 साल का warranty मिलता है साथी इस scooter में जो controller लगा है इसमें भी आपको 3 साल का guarantee दिया गया है अगर 3 साल के अंदर कोई problem आता है तो इसे replace कर दिया जाएगा और अब हम Hero Electric Scooter NYX variant के सभी features के बारे में जानते हैं और शुरुवात करते हैं इस scooter के front look से इस scooter का headlamp पर नज़र डाले तो आप देखेंगे यह आपको काफी premium सा नज़र आएगा और इसके अंदर आपको LED light लगा हुआ है और scooter के front panel पे आपको graphic के साथ electric sticker में लगा हुआ नज़र आएगा और काफी premium look में इस scooter का आपको front mudguard मिलता है Hero electric scooter NYX variant के scooter के seat पर नज़र डाले तो आप देखोगे इसमें आपको two piece में काफी premium सा red stitch में आपको seat नज़र आएगा साथी इस scooter के rear seat पे एक बहुती खास बात है जिसे आप fold कर सकते हो इसका फाइदा यह है कि अगर आप इस scooter को बहुत जादा right करते हैं या फिर long ride पे जाते हैं तो यह आपको काफी support करता है long ride में इस scooter के seat को fold कर देने की वज़ा से इस scooter में आपको काफी बड़ा सा carrier सा बन जाता है जिसमें अगर आप कोई delivery boy का का काम करते हैं या फिर कोई business करते हैं shop to shop supply करने का तो यह आपके काफी काम आ सकता है इस scooter के front seat को भी आप open कर सकते हो जिसके अंदर काफी जगह है जहाँ पर आप अपने ज़रुरत का काफी सारा समान रख सकते हैं scooter के rear side panel पे आपको graphic के साथ hero electric NYX का 3D emblem लगा हुआ मिलता है जो देखने में आपको काफी premium सा नजर आएगा और इस scooter के tail light को काफी sleek सा बनाएगा है जिसमें आपको इसके tail lamp और turn signal lamp दोनों में आपको normal bulb मिलता है जैसा कि आप सभी देख रहे हैं इस scooter में आपको काफी बड़ा सा lag space मिलता है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आपको delivery boy का का काम करते हैं तो ये आपके लिए काफी बहतर रहेगा क्योंकि यहाँ पर आप अपना बहुत सारा समान सामने के तरफ में रख सकेंगे अब हम इस scooter के handlebar में मिलने आले के switches और इसके console feature के बारे में जान लेते हैं लब साइट के handlebar में आपको horn, turn signal, indicator और high beam, low beam switch मिलता है और इसके console में आपको digital console मिलता है जिसमें आप इस scooter का battery level, km per hour और automator देख पाएंगे और right side के handlebar में आपको headlamp on-off switch मिलता है इस scooter के inner body panel में आपको bottle holder और एक front में pocket नज़र आएगा और साथ ही इसी के ऊपर में आपको एक carry back hook भी नज़र आ रहा है साथ ही front pocket के अंदर के तरफ में आप ध्यान दिया तो यहाँ पर आपको एक mobile charging socket दिया गया और इसी के साथ इस scooter में आपको ladies footrest और इस scooter का side stand आपको company fitted लगा हुआ मिलता है और अब हम दोस्तों इस scooter में मिलने वाले इसके suspension wheel tire और इसके brakes के बारे में जान लेते हैं इसके front suspension में आपको telescopic fork के साथ इसके front में 10 inch का काफी chrome finish में sporty सा दिखने वाला alloy wheel मिलता है और इस alloy wheel में आपको 310 का tubeless tire लगा हुआ मिलता है और इसी के साथ इसके front brake में आपको drum brake मिलता है साथी इस scooter के rear suspension में आपको bike type twin spring loaded hydraulic type suspension मिलता है जिसे आप adjust भी कर सकते हैं और इसी के साथ इसके rear में 10 inch के hub motor में 310 का tubeless tire लगा हुआ आपको मिलता है और रियर ब्रेक में आपको ड्रम ब्रेक मिलता है दोस्तों अगर आपको Hero Electric Scooter NYX वेरियंट पसेंदारा आप इसे लेने की सोच रहे हैं तो मैं आपको बता दू कि हमारे जमशेदपूर में इस स्कूटर का actual on-road प्राइज है 1,12,560 रूपीज मगर आपको इस स्कूटर में सबसेडी मिलने के बाद आपको सिर्फ पे करना है इस स्कूटर के लिए 82,630 रूपीज और अगर आप इस स्कूटर को फाइनेंस कराना चाते है तो हमारे जमशेदपूर के कोटेक मेहंदरा बैंक से आप इस स्कूटर को सिर्फ 20,999 के डाउन पेमेंट पे फाइनेंस भी करवा सकते हैं आप अगर इस स्कूटर को 36 मन्थ EMI पे लेते हैं तो आपको हर मन्थ पे करना है थो 2548, 24 मन्थ EMI पे लेने के लिए आपको हर मन्थ पे करना है करना है 6215 रूपीज अज मैंने दोस्तों इस स्कूटर का test rate में लिया है तो आई ही आपके साथ अपना riding experience में share करता हूँ सबसे पहले बता दू कि इस test rate को दूरान मैंने इसे double ride में test rate किया था और double ride होते वे भी मुझे इस स्कूटर में काफी अच्छा pickup मिल पा रहा था वो काफी comfortable भी है suspension की बात किरो तो इस स्कूटर के front में telescopic fork और rear में spring loaded head only tap suspension मिलता है जो स्कूटर के लिहाँ से काफी अच्छा है और brake के बारे में जैसा कि आप सभी जान रहे इसके front और rear दोनों में आपको drum brake मिलता है shop to shop कोई product delivery करने के लिए तो आपके लिए hero electric scooter NYX ये variant आपके लिए बहुत ही बहतर हैगा क्योंकि आपने देखा कि इस scooter में काफी space दिया गया है जो आपके काफी काम आएगा अगर आप कोई भी electric scooter लेने की सूच रहे तो मैं आपको जरूर कहूंगा कि आप hero electric scooter NYX इस variant का एक बढ़ टेस्ट रहे जरूर ले क्योंकि आप जब इसे right करेंगे तो मुझे मालूम है कि आपको ये scooter काफी पसंद आने वाला है अगर आप जंशेदपूर या इसके आस पास से हैं और इस scooter का टेस्ट रहे लेना चाते हैं ताकि मेरे सबी वीडियो आप तक पहुंच सेके और इस वीडियो के हैं पे आप सबसे पूछना जाओंगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्षन में कमेंट करकर जोरू बतने झाल